चले उस तो बात करते हैं से इको नई कोशन के बारे में इस कोशन में एक्जामना ने का इसको करने के दो तरीके एक तरीका तो यह है कि आप इसका LCM निकाल दीजिए और LCM से चार डिजिट की बड़ी से बड़ी नंबर यानि कि इसको डिवाइड कीजिए और जो reminder बचे उसको minus कर दीजिए तो आपको आपका answer मिल जाएगा और एक दूसरा तरीका यह है कि आप इसे direct souls कर सकते हैं कैसे दर देखिए यह मैं अगर इसका factor तो तो मेरे पास में कितना आगा चार इंटू में तीन आएगा इसका factor तो तो तीन इंटू में पांच आगा इसका factor तो तो नो इंटू में दू आएगा इसका factor तो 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 में नो इंटू में तीन आएगा यानि कि जो यह option में number दे रखे है वो पहली तो बात उनके जो last के दो number है वो चार से divisal होने चाहिए क्योंकि चार की property कैते है वो number पूरा-पूरा 4 से जब divisa होगा जब उसके last के दो number पूरे-पूरे 4 से divisa होगा ये मेरा 4 से diviseeee नहीं, इसका मतलब ये तो होऊने सकता ये मेरा 4 से divisable नहीं, ये इसका होने सकता ये 4 से divisule, यानि कि या तो option B होगा या फिर option मेरे पास में D इस question को correct होगा अब एक property हो रहा है मेरे पास में वो property क्या है 9 की 9 की property कहते है यह सभी नंबरों को जोड़ दीजिए या तो उसका sum 9 आना चाहिए 9 के multiple में आ चाहिए तो इसको जोड़ूँगा तो 9, 9, 18 यानि की 18 ये 9 के multiple में आ रही है यानि की इसको जोड़ूँगा तो 9 या आगा मेरे पास में ये 9, 9, 18, 18, 18, 24 इन दोनों को जोड़ूँगा तो 6 आ रहा है यानि की ये तो हो जोड़ूँगा और option B इस question के लिए correct होगा यानि की आप इसको इस तरह से solve कर सकते आप चलिए आईए ज़रा देखते हैं इसको LCM की तरह किसे तो ये 12 था 12 का मैंने factor लिखा तो मेरे पास में 4 इंटू में 3 आएगा 15 का मेरे पास आएगा 5 इंटू में आपका 3 आएगा 6 इंटू में 3 आएगा 8 आएगा और 9 इंटू में 3 27 आएगा तो मैंने क्या किया इसमें ते को ये 3 है ये 3 है ये 3 है ये 3 है और इसमें आपका कितना आपका ये आपका 9 तो 9 मेरे पास एक बार आएगा और 3 मेरे पास एक बार आजाएगा फिर यह कितना आपका यह 5 एक बार आएगा और 5 एक बार आएगा ने और यह आपका 4 एक बार आपका तो 5 ऊख 20 और 20 ती है 60 60 इंटु में 9 तो कितना होजागा अच्छा गोन 540 याने कि 540 किया इनका लगुतम आया तो बड़ी से बड़ी जैatura होती है मेरी 4 वो की q, 4, 9 इसको divide करते हैं पानसो चालीश से तो किस पजाएगा? एक पर जाएगा तो यह कितना हैं आपका पानसो चालीश तो यहाँ बचएगा आपका 9, hier बचएगा आपका 5 लग बचेगा आपका कितना? आपका यह 4 प्र जाएगा इस पर आपका यह बचेगा आपका 9, यह बचेगा आपका 7, यह बचेगा आपका 2 तो 9, 9, 9, 9 में से 2, 7, 9 जब माइनस करेंगे तो 0, यह 2, और यह आपका 7, और यह आपका 9 यह इस question का correct answer होगा यानि कि option B जोगा, वो इस question के लिए correct होगा I hope आप सभी question समझ में आया होगा